Hello friends, welcome to your channel Harugeomatics. इस वीडियो lecture के अंदर हम non systematic radiometric errors and their correction के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि हमने जो previous lecture देखे हैं Radiometric corrections के, वो हमारे पास क्या है कि सिस्टमेटिक हमने देख लिया और उसके जो Image करेक्शन और हमारे पास image errors क्या होते हैं, डिस्टॉर्शन क्या होते हैं, उसके बारे में देखा था। तो हमने previous lecture में जैसे सिस्टमेटिक के बारे में देखा था, आज हम जो पढ़ेंगे वो Non-systematic Radiometric Errors के बारे में पढ़ेंगे और उसका करेक्शन कैसे अप्लाई करते हैं उसके बारे में देखेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं कि Radiometric errors जो है वो हमारे पास कैसे एंटर कर सकता है, मतलब कि कैसे डिस्टॉर्शन हो सकता है किसी भी Image के अंदर रेडियोमेट्रिकली। वो हमारे पास क्या है कि जब कोई रिमोट सेंसिंग सिस्टम जो है हमारे पास वो वर्क नहीं करता प्रॉपरली, मतलब कि कुछ ना कुछ माल फंक्शनिंग हो जाती है, तो हमारे पास Non-systematic Radiometric error occur करता है हमारे पास। और इनका जो नेचर होता है वो Non-systematic होता है। इसका मतलब क्या है कि ये जो डेवलप होते हैं वो एटमॉस्फेरिक स्कैटरिंग और एब्जॉर्प्शन या फिर टोपोग्राफी एटेन्यूएशन की वजह से होता है, क्योंकि हमारे पास टोपोग्राफी सिमिलर नहीं रहता है जो भी अर्थ सरफेस का रहता है। तो अगर ये प्लेनर रहता, लेकिन इसके अंदर हमने एटेन्यूएशन देखा है, मतलब कहीं पीक है कहीं हमारे पास डाउन है, तो वो सारी चीज़ें जब स्कैन करता है स्कैनर हमारे पास, तो उसकी वजह से Radiometric एरर अकर होता है हमारे पास, जो कि उसकी इंटेंसिटी जो होती है वैल्यू वो हमारे पास एरर शो करती है हमारे पास। या फिर आपका एटमॉस्फेरिक स्कैटरिंग या एब्जॉर्प्शन जो फेनोमेनन होता है एटमॉस्फेयर के अंदर, जो भी उसके अंदर कॉन्स्टिट्यूएंट्स या पार्टिकल्स होते हैं उसकी वजह से जो स्कैटरिंग होता है वो भी हमारे पास वैल्यू को चेंज करते हैं, पिक्सल वैल्यू को, जो कि Radiometric एरर का एक टाइप है हमारे पास। ठीक है, तो ये चीज़ हमने देखी थी। It is essential to carry out corrections for non systematic errors in the following circumstances. If you are trying to compare remote sensing images which have been acquired at different times, तो मान लीजिए आप कोई भी एक ही प्लेस की, मतलब सेम प्लेस की दो इमेजेस को कंपेयर करना चाहते हो जो कि दोनों Image क्या डिफरेंट टाइम पर ली गई हैं हमारे पास, तो उस रिमोट सेंसिंग इमेजेस को आपको कंपेयर करना है, तो जो भी Corrections रहेंगे वो करने अप्लाई है, ज़रूरी है हमारे पास, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट हमारे पास जो फीचर्स हैं, एटमॉस्फेयर चेंज होगा हमारे पास टाइम के साथ हमारे पास, और देखोगे आप तो हमारे पास जो भी करेक्शन होगा वो भी डिफरेंट होगा हमारे पास, तो करेक्शन करना बहुत ज़रूरी है हमारे पास। उसके बाद if you are modelling interaction between electromagnetic radiation and the surface feature, अगर आप सरफेस फीचर और जो भी हमारे पास Image के अंदर रेडिएशंस कैप्चर हुई है उनके इंटरेक्शन के बाद जो हमारे पास ऑब्जेक्ट से रिफ्लेक्शन होके सेंसर तक पहुंचती है उनका कंपैरिजन करना चाहते हो तो भी आपको मतलब कि करेक्शन करना अप्लाई बहुत ज़रूरी होता है। उसके अलावा अगर आप देखोगे, अगर आप बैंड रेशियो यूज कर रहे हो Image एनालिसिस के लिए तो भी आपका Radiometric करेक्शन अप्लाई करना बहुत ज़रूरी होता है। अब ये करेक्शन जो होता है वो तीन steps में होता है। ठीक है, ये फिगर में हम देख सकते हैं।
अभी हम फिगर देखेंगे, लेकिन करेक्शन जो होता है Non-systematic errors का वो तीन steps में होता है। सबसे पहले आपको क्या है, conversion करना पड़ता है digital number का to the sensor spectral radiance. जो भी हमारे पास reflectance होता है हमारे पास ऑब्जेक्ट के थ्रू, तो जो सेंसर तक पहुँचता है वो spectral radiance के बेसिस पे digital number को करेक्टिफाई करना पड़ता है। तो आप इस डायग्राम में देख सकते हो फिगर फोर के अंदर कि इमेज डेटा जो भी है, digital value are recorded by the sensor, उसके हिसाब से इमेज क्रिएट होगी रिमोट सेंसिंग की। तो जो भी सबसे पहला स्टेप ये है हमारे पास कि conversion of digital number values to spectral radiance, जो एक्चुअल होनी चाहिए हमारे पास वो उसके बेसिस पर digital number की वैल्यू को कन्वर्ट करना है आपको। दूसरे स्टेप में conversion of spectral radiance to apparent reflectance, तो जो अपरेंट reflectance के बेसिस पे जो आपका spectral radiance है उसको कन्वर्ट करना है। तीसरे स्टेप में रिमूवल ऑफ atmospheric इफेक्ट, जैसे कि Atmospheric correction अप्लाई करना है। तब जाके आपको जो फाइनल आउटपुट इमेज मिलेगी, इमेज डेटा मिलेगा, वो क्या होगा, जो एक्चुअल वैल्यू होगी, जो एक्चुअल reflectance वैल्यू होगी अर्थ सरफेस की, वो आपको उस रिमोट सेंसिंग इमेज के अंदर देखने के लिए मिलती है। तो पहले स्टेप में समझते हैं क्या होता है कि involves the conversion of digital numbers to the sensor spectral radiance. तो इस वाले स्टेप के अंदर जब हम conversion करते हैं digital number का उसके spectral radiance के हिसाब से, तो गेन और बायस का ध्यान रखते हैं। ये क्या है, हमारे पास टर्मिनोलॉजी यूज की जाती है। सेंसर जो है हमारे पास हर एक इमेज बैंड के अंदर गेन और बायस रखता है। गेन का मतलब क्या है, क्योंकि ये calibration इन्फॉर्मेशन है सेंसर की कि वो किस हिसाब से कैलिब्रेट कर रहा है अपना। तो गेन जो होता है वो हमारे पास क्या है, ग्रेडियंट ऑफ द calibration को रिप्रेजेंट करता है, और बायस जो करता है वो हमारे पास क्या है कि जो भी सेंसर होता है, जो भी हमारे पास digital number जीरो वैल्यू होती है उसको कैसे रिप्रेजेंट कर रहा है हमारे पास, तो वो बायस कहलाता है हमारे पास कि bias is the spectral radiance of the sensor for digital number of zero. तो जो जीरो होता है वो ब्लैक कलर जनरली शो करता है, तो उसको spectral radiance जो है सेंसर का वो कितना रिप्रेजेंट कर रहा है वो बायस कहलाता है हमारे पास। और गेन है सिंपल ये है कि जो भी हमारे पास ग्रेडियंट रहेगा calibration का, जैसे कि हमारे पास देखा गया Radiometric एनालिसिस के अंदर एट बिट इमेज के अंदर जीरो से टू फिफ्टी फाइव रहता है, तो जो ग्रेडियंट रहेगा वो हमारे पास वो रिप्रेजेंट क्या करता है हमारे पास, गेन रिप्रेजेंट करता है हमारे पास, ठीक है। तो गेन और बायस की इंफॉर्मेशन हमारे पास होना ज़रूरी है हमारे पास digital number को उसके spectral radiance के हिसाब से कन्वर्ट करने के लिए, क्योंकि जो सेंसर calibration होता है is carried out before the launch of the sensor. Sensor calibration include procedure that convert digital number to the physical values of the radiance. तो जो भी सेंसर होगा, मान लीजिए आपके पास रेडिएशन जो है बैंड होता है हमारे पास, सेंसर जो है उसी बैंड में जो भी रेडिएशंस आती हैं उनको सेंस करता है, उनको कैप्चर करता है, उसके हिसाब से हमारे पास digital number प्रोवाइड करता है अपनी रिमोट सेंसिंग इमेज के अंदर। तो कहने का मतलब ये जो सेंसर का calibration रहता है कि इस रेंज ऑफ वेवलेंथ बैंड को वो इतने digital number देगा, उस से रिप्रेजेंट करेगा। तो ये सब जो है वो सेंसर का calibration लॉन्च होने से पहले ही किया जाता है। तो जो भी सेंसर का calibration चार्ट रहता है, प्रोसीजर रहता है, digital number provide करने का, जो भी फिजिकल वैल्यू है रेडियंस की उस सेंसर तक पहुँचने से पहले, तो वो वो अगर सही रहेगी तो हमारे पास जो भी रिमोट सेंसिंग की इमेज रहेगी वो एक्चुअल फीचर या फिर एक्चुअल ऑब्जेक्ट को रिप्रेजेंट करेगी हमारे पास, ठीक है। सिंपली बात है हमारे पास कि the relationship between digital number recorded at a given location and the reflectance of the material making up the surface of pixel area changes with the time, hence the coefficient values that are used to calibrate image data also vary with the time. तो जब भी हमारे पास जो पिक्सल एरिया है वो चेंज होता है हमारे पास, जैसे जैसे आप मूव ऑन करोगे या फिर आप किसी भी एक प्लेस पे अभी हमारे पास सेंस कर रहे हो और कुछ थोड़े टाइम के बाद सेंस कर रहे हो, तो बहुत सारे फैक्टर्स बीच में हमारे पास आते हैं। या फिर आप मान लीजिए आप किसी भी क्रॉप की कर रहे हो तो वो चेंज हो जाएगा, उसका जो नेचर रहेगा क्रॉप का वो चेंज हो जाएगा, तो जो reflectance वैल्यू रहेगी उस ऑब्जेक्ट से, उस क्रॉप से, वो हमारे पास चेंज हो जाएगी, तो उसकी जो पिक्सल एरिया वैल्यू चेंज होगी वो भी चेंज हो जाएगी। तो इससे हमारे पास क्या है कि जो reflectance वैल्यू है, जो हमारे पास calibration वैल्यू है सेंसर की, वो भी डिफरेंट digital number को रिकॉर्ड करनी चाहिए हमारे पास। इसका मतलब तभी वो जो सेंसर है calibration अच्छे से है हमारे पास। तो जो relationship between digital number recorded at a given location and reflectance of material making up the surface of pixel area changes with the time, तो जो कोफिशिएंट वैल्यू है हमारे पास जो कैलिब्रेट इमेज डेटा के लिए, वो भी हमारे पास टाइम के साथ वेरी करता है हमारे पास, ठीक है। तो इससे जो भी एक्चुअल spectral radiance होना चाहिए सेंसर का, वो digital number में कन्वर्ट होता है हमारे पास। तो calibration जो होना चाहिए सेंसर का वो अच्छे से होना चाहिए, गेन और बायस जो है वो उसकी इंफॉर्मेशन हमारे पास होनी चाहिए, ठीक है। ये सिंपली जैसे कि रिमोट सेंसिंग मेथड रहता है सेम टू सेम वैसे ही है हमारे पास। तो पहला स्टेप हमने देख लिया। दूसरा हमारे पास क्या है कि conversion of spectral radiance to the apparent reflectance. तो the conversion of spectral radiance to the apparent reflectance, it converts digital number value from radiance unit to apparent reflectance. Apparent reflectance defined as the reflectance at the top of the atmosphere. तो जैसा कि हमने देखा है कि जब रेडिएशन हमारे पास रिफ्लेक्ट बैक होती है तो वो एटमॉस्फेयर के थ्रू होती है, तो जो भी टॉप ऑफ द एटमॉस्फेयर रहता है, मतलब कि जो भी पार्टिकल्स रहते हैं उसके अंदर हमने देखा है कि स्कैटरिंग देखने के लिए मिलता है हमारे पास, एब्जॉर्प्शन देखने के लिए मिलता है, जो टॉप से reflectance देखने के लिए मिलता है। जैसे कि हमने देखा है यहाँ पे सेंसर है, ठीक है, हम सिंपली बात करते हैं एक डायग्राम के थ्रू, और यहाँ पे हमारे पास ऑब्जेक्ट है, ये ट्री है हमारे पास, इसको इसने सेंस किया और रेडिएशन से यहाँ से यहाँ तक पहुँचती है, तब जाके हमारे पास सेंसर कैलिब्रेट करता है। तो पहले स्टेप में तो यही है कि जो भी हमारे पास रेडियंस रहना चाहिए वो हमारे पास digital number में कन्वर्ट हो जाता है। बट दूसरे में हमारे पास जो एटमॉस्फेयर के अंदर पार्टिकल्स हैं उसके थ्रू हमारे पास जो डायरेक्टली रेडिएशंस सेंसर तक पहुँच जाती है, और जो भी टॉप ऑफ द एटमॉस्फेयर में पार्टिकल्स रहते हैं उससे स्कैटरिंग होके या फिर रिफ्लेक्शन होके हमारे पास क्या सेंसर तक पहुँचते हैं हमारे पास। तो कहने का मतलब ये क्या है, एक तरीके का एटमॉस्फेरिक एरर होता है हमारे पास और डिस्टॉर्शन देखने के लिए मिलता है, जिसका करेक्शन करना, अप्लाई करना जरूरी है हमारे पास। तो ये जो spectral radiance है उसको हम कन्वर्ट करते हैं अपरेंट reflectance से, और अपरेंट reflectance क्या शो करता है, डिफाइन करता है कि reflectance at the top of the atmosphere, ठीक है। तो ये जो digital number वैल्यूज हैं रेडियंस से हमारे पास क्या है अपरेंट reflectance में कन्वर्ट करते हैं हम दूसरे स्टेप में। तो जब हमने पहले स्टेप में डिजिटल वैल्यूज को कन्वर्ट कर लिया उसके spectral radiance के हिसाब से, दूसरे में हमने क्या किया कि spectral radiance को कन्वर्ट कर लिया अपरेंट reflectance के हिसाब से, जो digital number वैल्यू होती है, ठीक है। तो ये क्या है, एक तरीके से एटमॉस्फेरिक का इफेक्ट देखने के लिए मिलता है। फिर हम अगले स्टेप में उस एटमॉस्फेरिक इफेक्ट को रिमूव आउट कर देते हैं, Atmospheric correction अप्लाई कर देते हैं। तो हमारे पास जो भी स्टार्टिंग से लेके एंड तक का जो भी एरर रहता है उसके अंदर Radiometric एरर, वो हमारे पास करेक्टिफाई हो जाता है, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टेप में हम वही करते हैं कि removal of the atmospheric effect due to the absorption and scattering of the light, मतलब कि Atmospheric correction अप्लाई करते हैं। तो इसके बहुत सारे मेथड्स होते हैं हमारे पास, जैसे कि some methods are relatively straightforward while other are based on the physical principles of interaction on the of the radiation with the atmosphere and requires a significant amount of information pertaining to the atmospheric conditions to be effective. तो जो भी हम मॉडलिंग यूज करते हैं Atmospheric correction में, उसमें हो सकता है कि आपको कुछ सिग्निफिकेंट अमाउंट या फिर जो भी इंफॉर्मेशन है कि कैसे इंटरेक्शन होता है हमारे पास रेडिएशंस का ऑब्जेक्ट के साथ या एटमॉस्फेयर के साथ, उसकी नॉलेज होना ज़रूरी होता है। तो इसको जो करेक्शन करने का तरीके हैं वो मेनली हमने तीन में कैटेगराइज किया हुआ है। सबसे पहले हम Atmospheric modelling कर सकते हैं, दूसरा image based methods हो सकते हैं हमारे पास, तीसरा direct calibration using field derived reflectance या फिर empirical line method हो सकता है। तो ये तीन तरीके हमारे पास Atmospheric correction अप्लाई करने के, ठीक है। तो तीन स्टेप तो हमने देख लिए Non-systematic error को कैसे करेक्टिफाई किया जाता है, बट तीसरा जो मेथड है Atmospheric correction वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे पास, तो उसके भी हमने तीन मेथड में कैटेगराइज किया हुआ है, ठीक है। जो प्रोसीजर है, सबसे पहले हमारे पास Atmospheric modelling कर सकते हैं हमारे पास। तो Atmospheric modelling का मतलब क्या है कि जैसे कि आप कोई भी मॉडल बना, तो मॉडल का मतलब होता है कि जो भी एक्चुअल ग्राउंड पे अवेलेबल है आपने एक छोटे से स्केल पे बना लिया उसको, बट जो उसका रिप्रेजेंटेशन रहेगा वो एक्चुअल ग्राउंड पे जो अवेलेबल रहता है उसका रहता है हमारे पास। मॉडल आपने देखा ही होगा कि अगर आपको कोई बिल्डिंग का मॉडल बनाना है या फिर वाटर बॉडी है उसके आसपास जो भी ग्राउंड है, तो वो सारी फीचर आप एक छोटे से स्केल पे आप सेम टू सेम फीचर को शो कर सकते हो। तो कहने का मतलब है कि आपको पता है कि अगर हमारे पास बिल्डिंग का है तो उसका जो भी शेप रहेगा और जो भी वाटर बॉडी है उसका कलर क्या रहेगा, मतलब कि आपको पहले से चीज़ें पता हैं। तो वही Atmospheric modelling का मतलब है कि जो भी रिप्रेजेंटेशन है, मतलब कि अगर आपके पास फॉग है तो वो कैसे रिप्रेजेंट करेगा, क्या स्कैटरिंग फॉलो करेगा, क्या एब्जॉर्प्शन फॉलो करेगा, वो सब आपका पहले से कैलकुलेटेड रहता है, कैलिब्रेटेड रहता है। फिर उसको हम क्या रिमोट सेंसिंग जो Image हमें रॉ Image मिलती है उससे कंपेयर करते हैं और उसके हिसाब से Atmospheric modelling के हिसाब से उसको करेक्टिफाई करते हैं। तो इसके बारे में देख लेते हैं कि in this approach atmospheric radiative transfer codes मतलब models are used that can provide realistic estimates of the effect of the atmospheric scattering and absorption on the satellite image. तो जो भी मॉडल यूज करते हैं उससे क्या रियलिस्टिक एस्टिमेट हम प्रोवाइड कर सकते हैं। Once these effects have been identified for a specific date of imagery, each band or pixel in the scene can be adjusted to remove the effects of scattering or absorption. तो जिस पर्टिकुलर डेट पे हमने सैटेलाइट इमेजरी ली है तो उस टाइम पे हमारे पास क्या इफेक्ट रहे हैं, हमारे पास Atmospheric, अ, इफेक्ट जो रहते हैं उसका मॉडल के हिसाब से हम करेक्टिफाई कर सकते हैं उस Atmospheric करेक्शन को। तो जो Image है is then consider to be atmospherically corrected. तो उस टाइम पे जो भी करेक्शन अप्लाई करने की ज़रूरत है हमारे पास, मतलब उस टाइम पे अगर हमारे पास क्लाउड ज़्यादा हैं तो उसके हिसाब से करेक्टिफाई कर सकते हैं कि जो एक्चुअल, अ, digital number वैल्यू होनी चाहिए सैटेलाइट Image में वो क्या होनी चाहिए, तो वो मॉडलिंग के हिसाब से कर सकते हैं। तो उसको हम क्या मानेंगे, Atmospheric करेक्टेड मान-, मानेंगे। बट हमारे पास क्या होता है कि unfortunately application of these codes to a specific scene and date also requires knowledge of both the sensor spectral profile and atmospheric properties at the same time. तो जैसे मैंने आपको बताया कि अगर आपको करेक्शन अप्लाई करना है, मॉडलिंग का हमें क्या है पहले से पता होना चाहिए। तो जब आप ये Atmospheric करेक्शन के लिए मॉडलिंग यूज कर रहे हो तो आपको दो नॉलेज होना जरूरी है कि एक तो उस टाइम पे Atmospheric कंडीशंस क्या थी हमारे पास, Atmospheric की प्रॉपर्टीज़ क्या थी, क्लाउड्स थे या नहीं, हमारे पास फॉग ज़्यादा था या फिर पार्टिकल ज़्यादा थे, गैसेज ज़्यादा थे, वो सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, Atmospheric प्रॉपर्टी या कंडीशन पता होनी चाहिए। दूसरा हमारे पास सेंसर का जो स्पेक्ट्रल प्रोफाइल है कि किस, कितने नंबर ऑफ बैंड्स हैं हमारे पास, किस रेंज ऑफ वेवलेंथ को वो आइडेंटिफाई या फिर डिटेक्ट कर सकता है, वो सारी प्रोफाइल जो है हमारे पास सेंसर की वो सब पता होनी चाहिए हमारे पास, ठीक है। तो दो चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, नॉलेज उसकी होनी चाहिए जब आप Atmospheric Modelling कर रहे हो तो। एक तो सेंसर स्पेक्ट्रल प्रोफाइल, दूसरा हमारे पास Atmospheric की कंडीशंस जो है हमारे पास, ठीक है। For the most of the historic satellite data they are not available. Ideally this approach is used when scene specific atmospheric data such as aerosol content, atmospheric visibility are available. तो जैसे मैंने आपको बताया कि Atmospheric की कंडीशन अगर आपको पता है तो आप ये वाला मेथड यूज कर सकते हो हमारे पास। उसके अंदर क्या है, जैसे एरोसोल कितना कंटेंट अवेलेबल है एटमॉस्फेयर के अंदर, या फिर Atmospheric विजिबिलिटी कैसी है, वो सब आपको इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए हमारे पास। Most current radiative transfer based atmospheric correction algorithms can compute much of the required information if the user provide fundamental atmospheric characteristic information to the program. और दूसरा हमारे पास क्या है कि certain atmospheric absorption bands are present in the remote sensing data set.
ठीक है, तो ये हमारे पास वही सेम चीज़ है कि हमारे पास दो चीज़ें पता होनी चाहिए, एक तो एटमॉस्फेरिक कंडीशन हमारे पास इंफॉर्मेशन अवेलेबल होनी चाहिए या फिर यूज़र जो है वो प्रोग्राम को वो इन्फॉर्मेशन दे दे। दूसरा क्या है हमारे पास सेंसर के बारे में, जैसे कि हमने देखा था सेंसर की स्पेक्ट्रल प्रोफाइल क्या है, उसका एब्जॉर्प्शन बैंड क्या अवेलेबल है, वो सारी इन्फॉर्मेशन हम प्रोग्राम में, अ, मतलब कि इंफॉर्मेशन अवेलेबल करा देते हैं, तो वो हमारे पास Atmospheric Modelling कर सकता है। उस हिसाब से हमारे पास करेक्शन अप्लाई करेगा उस, अ, रॉ सैटेलाइट Image के अंदर। ठीक है, for example most radioactive transfer based atmospheric correction algorithm required that the user provides. तो यूजर को क्या क्या इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करनी चाहिए, एक तो latitude longitude of the image scene, मतलब कि प्लेस कौन से सेंस किया हुआ है उस सेंसर ने, या फिर हम कौन से प्लेस की हम, अ, सैटेलाइट Image ले रहे हैं, लैट और लॉन्गिट्यूड हमें बताना पड़ेगा। दूसरा date and exact time of the image, timing भी बतानी पड़ेगी। Image एक्विजिशन एल्टीट्यूड, मतलब सेंसर का एल्टीट्यूड कितना है वो बताना पड़ेगा। जब हमने डेटा को एक्वायर किया उसके टाइम पे हमारे पास उसकी हाइट कितनी थी सेंसर की, वो चीज़ हमें इन्फॉर्मेशन देनी पड़ेगी। तीसरा हमारे पास mean elevation of the scene, mean elevation कितना है, ठीक है। उसके बाद एटमॉस्फेरिक मॉडल, पोलर समर है, मिड लैटिट्यूड विंटर है या फिर ट्रॉपिकल है। तो एटमॉस्फेयर मॉडल क्या है हमारे पास और एटमॉस्फेरिक की कंडीशंस क्या हैं उसके बारे में इंफॉर्मेशन रखनी पड़ेगी। उसके बाद हमारे पास radiometrically calibrated image radiance data, तो हमारे पास सेंसर के बारे में भी इंफॉर्मेशन हमारे पास पता होना चाहिए कि स्पेक्ट्रल बैंड्स क्या क्या है हमारे पास, वो सब इंफॉर्मेशन हमें एटमॉस्फेयर मॉडल, अ, मॉडलिंग के लिए या एल्गोरिथम जो भी होगा करेक्शन अप्लाई करने के लिए वो हमें ये इन्फॉर्मेशन यूजर को प्रोवाइड करनी पड़ेगी। ठीक है, उसके अलावा data about each specific band, हर एक बैंड के बारे में भी इंफॉर्मेशन देनी पड़ेगी, मतलब कि उसका मीन और फुल विड्थ क्या है, हाफ मैक्सिमम जो भी है हमारे पास वो क्या है हमारे पास एफ डब्ल्यू एच एम, उसकी इन्फॉर्मेशन देनी पड़ेगी। F W H M is the wavelength range defined by two points at which the intensity level is 50% of its peak value. तो जो भी हमारे पास हिस्टोग्राम बनता है आप देखते होंगे, तो उसकी जो पीक वैल्यू है एग्जैक्टली हाफ में जो 50% इंटेंसिटी लेवल है पीक का, वो हमारे पास क्या है फुल विड्थ और एट द हाफ मैक्सिमम, मतलब एफ डब्ल्यू एच एम हमारे पास वेवलेंथ रेंज है हमारे पास। तो उसकी इन्फॉर्मेशन हमें हर एक बैंड के बारे में देनी पड़ती है। उसके बाद हमारे पास local atmospheric visibility at the time of remote sensing data collection, मतलब एटमॉस्फेयर की कंडीशंस क्या है हमारे पास उसके बारे में इंफॉर्मेशन देनी पड़ती है उस टाइम पे जिस टाइम पे हम डेटा को एक्वायर कर रहे हैं हमारे पास। ठीक है, these parameters, uh, parameters are then input to the atmospheric model selected and used to compute the absorption and scattering characteristics of the atmosphere at the time of the remote sensing data collection. तो ये सारे जो पैरामीटर्स हमने ऊपर देखे वो सभी इनपुट करने पड़ेंगे जिस भी एटमॉस्फेयर मॉडल, मॉडल को हम यूज कर रहे हैं हमारे पास उसके लिए, तब जाके वो हमारे पास, अ, एब्जॉर्प्शन और जो स्कैटरिंग करेक्टरिस्टिक्स रहेंगे एटमॉस्फेयर के उनको करेक्टिफाई कर पाते हैं हमारे पास। और ये भी याद रखना है कि ये जो डेटा होना चाहिए वो उस टाइम का होना चाहिए जिस टाइम पे हम डेटा एक्वायर कर रहे हैं हमारे पास, ठीक है। These atmospheric characteristics are then used to invert the remote sensing radiance to scaled surface reflectance. Many of these atmospheric correction programs derive the scattering and absorption information they require from robust atmosphere radiative transfer codes such as MODTRAN 4, ACORN, ATCOR, ATRAM and FLASH. तो जब हम ऊपर जो इनपुट है हमारे पास प्रोवाइड करते हैं तब जाके हमारे पास एटमॉस्फेरिक जो होता है वो करेक्शन अप्लाई करता है और इन्वर्ट करता है रिमोट सेंसिंग रेडियंस को to the scale surface reflectance, जो भी एक्चुअल reflectance होना चाहिए उसके करेक्शन अप्लाई करता है, ठीक है। तो हमारे पास जो प्रोग्राम होते हैं, जो भी हम मॉडल यूज़ करते हैं Atmospheric मॉडल, वो हमारे पास कुछ कोड्स यूज़ करते हैं और उन कोड्स के हमारे पास नाम अवेलेबल हैं, ठीक है। तो Atmospheric modelling के बारे में ये सब है। बट दूसरा जो मेथड है हम यूज कर सकते हैं Atmospheric करेक्शन के लिए वो है हमारे पास image based method. इसके अंदर क्या होता है कि one of the commonly use methods is known as the dark pixel subtraction method. This method is generally used prior to band ratioing a single image and is not generally employed for image to image comparison हमारे पास, ठीक है। तो image based method है हमारे जिसके बारे में हम डार्क पिक्सल सब्ट्रैक्शन मेथड को देखेंगे अभी आगे। और ये जो मेथड है वो जनरली, अ, बैंड रेशोइंग जो सिंगल Image होता है उसके लिए यूज होता है, उसके लिए प्रायोरिटी दी जाती है बैंड रेशोइंग सिंगल Image के लिए। अब जैसे कि इस हिस्टोग्राम में देख सकते हो कि ये जो ऑफसेट है वो किसका है, 31 digital numbers के लिए है, और हमारे पास टोटली ये जो 255 तक अवेलेबल है और ये पिक्सल काउंट है, मतलब नंबर ऑफ पिक्सल्स है हमारे पास, और ये हमारे पास digital numbers की वैल्यू है। तो 31 तक आप देख सकते हो जीरो है, और यहाँ से जो है आगे भी हमारे पास जो पिक्सल काउंट है वो जीरो है हमारे पास। तो ये क्या हमारे पास एक तरीके से ऑफसेट कहलाता है। तो ऑफसेट जो है हमारे पास 31 digital numbers तक आपको कोई भी वैल्यू देखने के लिए मिलेगी नहीं, कोई भी पिक्सल काउंट नहीं होगा हमारे पास, जीरो होगा हमारे पास। तो ये जो डार्क पिक्सल सब्ट्रैक्शन मेथड है इसी से रिलेटेड है, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि histogram with an offset 31 in the brightness value, तो ये जो वैल्यू है वो 31 है और यहाँ तक हमारे पास जीरो पिक्सल काउंट है हमारे पास, ठीक है। तो ये जो मेथड है हमारे पास image based method, वो हमारे पास Image to Image कंपैरिजन के लिए नहीं होता है जनरली। दिस मेथड जो होता है, ये जो मेथड होता है वो radiometric correction is based on the simple heuristics use to reduce the effect of haze in the image. तो जो भी हमारे पास ब्लरनेस देखते हो आप Image के अंदर, उसको रिमूव आउट करने के लिए हमारे पास image based method use किया जाता है, ठीक है। तो हमने देखा कि डार्क पिक्सल मेथड यूज करेंगे इसके अंदर। The underlying assumption is that some image pixels have a reflectance of zero And digital number value of these zero pixels recorded by the sensor result from the atmospheric scattering, मतलब कि पाथ रेडियंस। तो जैसा कि डार्क पिक्सल की हम बात कर रहे थे, तो डार्क पिक्सल का मतलब है वो क्या शो करेगा, थोड़ा ब्लैक कलर शो करेगा। ब्लैक कलर मतलब कि जीरो उसका Digital Number रहेगा हमारे पास, नियर टू जीरो मतलब कि डार्क कलर शो करेगा हमारे पास। तो वही चीज़ है कि कुछ जो पिक्सल्स होती हैं वो हमारे पास reflectance जीरो रखती हैं, ब्लैक कलर रखती हैं, बट फिर भी इमेज के अंदर क्या होता है, जो इस एटमॉस्फेरिक स्कैटरिंग होती है या फिर पाथ रेडियंस के लिए, उसकी वजह से जीरो ना होने की बजाय Digital Number की कोई ना कोई वैल्यू जो है सेंसर से रिकॉर्ड होती है हमारे पास। क्योंकि आप देखोगे जब सेंसर सेंस करता है इमेज, हमने ये चीज़ पहले भी डिस्कस की है, तो वो ऑब्जेक्ट तक पहुंचता नहीं है। जो एक्चुअल ऑब्जेक्ट से हमारे पास रिफ्लेक्ट बैक होकर उस इमेज के अंदर जो पिक्सल वैल्यू आनी चाहिए थी, जो Digital Number आना चाहिए था, जीरो आना चाहिए था, बट जीरो ना आके हमारे पास कुछ ना कुछ एटमॉस्फेयर के जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं उसकी वजह से स्कैटरिंग होके हमारे पास सेंसर तक वो, अ, कोई ना कोई रेडियंस पहुंच जाता है। तो ये जो जीरो होना चाहिए था वो कुछ ना कुछ वैल्यू शो करता है हमारे पास। तो इसको हमें कंफर्म करना है और उसको रिमूव आउट करना है हमारे पास। तो to remove path radiance minimum pixel value for each band is subtracted from all other pixels in the different band. तो जो भी हमारे पास मिनिमम पिक्सल वैल्यू आएगी उसको हम माइनस करेंगे हर एक पिक्सल वैल्यू में से, all other pixels in the different bands, अलग अलग बैंड्स के अंदर उस मिनिमम पिक्सल वैल्यू को माइनस करते हैं हमारे पास, ठीक है। तो पाथ रेडियंस से पहले देख लेते हैं फिगर फाइव के अंदर। अ, फिगर फाइव इसमें नहीं लिया गया है, कोई बात नहीं, मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि हमने, अ, अच्छा ये फिगर फाइव है एक्चुअली। पिक्सल काउंट जो है वो हमारे पास जीरो है हमारे पास, जैसे हमने पहले डिस्कस किया था। बट पाथ, पाथ रेडियंस के बारे में हमने देख लिया है कि जो भी कॉन्स्टिट्यूएंट्स अवेलेबल रहते हैं एटमॉस्फेयर के अंदर उसे डायरेक्टली रिफ्लेक्ट बैक होकर सेंसर तक हमारे पर रेडिएशन पहुंच जाता है, जो कि एक्चुअल ग्राउंड में जीरो Digital Number शो करना चाहिए इमेज के अंदर, वो कुछ ना कुछ वैल्यू शो करता है। अब उसको रिमूव आउट करने के लिए मेथड जो हमने यूज किया है कि मिनिमम पिक्सल वैल्यू जो होगी हर एक बैंड के अंदर उसको हम सब्ट्रैक्ट करेंगे हर एक pixel value in the different band, ठीक है। तो digital numbers in the pixels representing deep clear water in the near infrared image, uh, sorry band and dark shadows in the visual bands are assumed to result from the atmospheric path radius. तो जैसा कि हमें पता है कि जब कोई भी band near infrared band use किया जाता है और वाटर बॉडी की, अ, सेंस करता है तो वो वहाँ पर ब्लैक कलर शो करता है, मतलब कि नियर टू जीरो वैल्यू होती है वहाँ पर, ठीक है। तो वही अगर हमारे पास बात की जाए कि digital numbers in the pixels representing deep clear water in the near infrared जो कि ब्लैक कलर होगा, and dark shadows in the visual bands are assumed to result from the atmospheric path radiance. और जो भी विजुअल बैंड के अंदर डार्क शेडो रिप्रेजेंट हो रही है वो क्या है हमारे पास एक्चुअली में पाथ रेडियंस की वजह से हो रही है, ठीक है।
तो ये जो हिस्टोग्राम है, जैसे हमने फिगर फाइव में देखा था कि since histogram offset can be use to measure as a measure of the path radiance. तो जो भी ऑफसेट था थर्टी वन वैल्यूज, वो हम क्या ऑफसेट जो है वो हम पाथ रेडियंस के लिए मेजर करते हैं हमारे पास। It is also known as the histogram minimum method. Biplots of near infrared band against the other bands are generated for pixels of dark regions and then regression techniques are used to calculate the y-intercept which represent path radiance in other bands. The y-intercept value is then subtracted from all pixels in the image. तो जैसे कि हमने देखा कि जो पाथ रेडियंस को रिमूव करने के लिए क्या करते हैं, हम मिनिमम पिक्सल वैल्यूज को सब्ट्रैक्ट करते हैं दूसरे बैंड से। तो ये जो मिनिमम पिक्सल वैल्यू है वो कैसे आती है हमारे पास, हम उसमें प्लॉट करते हैं दो, एक तो नियर इंफ्रारेड बैंड लेते हैं हमारे पास, ठीक है, और एक हमारे पास जो भी दूसरा बैंड रहता है हमारे पास उसका प्लॉट करते हैं। तो उससे हम वाई इंटरसेप्ट निकालते हैं। जो भी वाई इंटरसेप्ट होता है वो हमारे पास क्या कहलाता है, रिग्रेशन टेक्निक यूज करके हम वाई इंटरसेप्ट कैलकुलेट करते हैं, और वाई इंटरसेप्ट जो होता है वो हमारे पास रिप्रेजेंट करता है पाथ रेडियंस को दूसरे बैंड्स के अंदर, ठीक है। और उस वाई इंटरसेप्ट वैल्यू को हम सब्ट्रैक्ट करते हैं अपने उसी बैंड के अंदर हर एक पिक्सल वैल्यू से, तो वो एक्चुअली में पाथ रेडियंस को इफेक्ट को रिमूव कर देती है हमारे पास। तो ये बाई प्लॉट से होता है, जैसे नियर इंफ्रारेड जो है वो डीप क्लियर वाटर बॉडी को जो है, और विजिबल के अंदर जो डार्क शेडो होता है वो क्या रिप्रेजेंट करता है हमारे पास पाथ रेडियंस। उसी के कॉन्सेप्ट के बेसिस पे हम अदर बैंड्स में भी उसका यूज करके वाई इंटरसेप्ट वैल्यू मतलब कि उस पाथ रेडियंस की जो मिनिमम वैल्यू होती है उसको कैलकुलेट करते हैं और फिर उससे हर एक पिक्सल से माइनस कर देते हैं हमारे पास हर एक बैंड के अंदर, ठीक है। When multi temporal imagery is being used for studying changes taking place in a study area, common radiometric equality is required for quantitative analysis of the multiple satellite images of a scene required on different dates with the same और डिफरेंट सेंसर। तो जब भी हम मतलब कि मल्टी टेम्पोरल इमेज लेते हैं, मतलब अलग-अलग डेट पे अगर कोई भी एक प्लेस की इमेज लेते हैं हमारे पास, सेम एरिया की अगर हम इमेज लेते हैं, तो जो भी मल्टीपल सैटेलाइट इमेजेस होंगी हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट टाइम्स पे और डिफरेंट डिफरेंट डेट्स पे हमारे पास, चाहे वो एक ही सेंसर से ली जाए चाहे वो डिफरेंट सेंसर से ली जाए, तो जो Radiometric क्वालिटी रहेगी वो सेम रहनी चाहिए हमारे पास। तो इसका मतलब वो क्या है, Radiometric क्वालिटी जो होती है वो बेटर होती है हमारे पास। तो जो Radiometric क्वालिटी है वो हमारे पास सेम होनी चाहिए, बट Radiometric क्वालिटी जो है वो रेक्टिफाई की जा सकती है जब हम किसी भी एक इमेज को क्या करेंगे, रेफरेंस बना के यूज करेंगे हमारे पास। तो जो भी दूसरी इमेजेज होंगी उनको ट्रांसफॉर्म करेंगे, तो जो ट्रांसफॉर्म्ड इमेजेज होंगी appear to have been acquired with the reference image sensor under atmospheric and illumination conditions nearly identical to those in the reference scene. तो हम किसी भी एक इमेज को रेफरेंस मान के जो भी दूसरी इमेजेज होती हैं उनको हम करेक्शन अप्लाई करके उसको ट्रांसफॉर्म करते हैं हमारे पास। तो वो क्या नियरली आइडेंटिकल हो जाती है जो भी रेफरेंस सीन होती है हमारे पास, जो भी रेफरेंस इमेज होती है हमारे पास। In order to achieve this, a few sets of scene landscape elements with a mean reflectance which is almost time invariant are identified. तो जो टाइम के साथ चेंज ना हो हमारे पास, जैसे कि क्रॉप है वो तो ग्रोथ हो जाएगी, लेकिन वाटर बॉडी है हमारे पास सेम रहती है, बल्कि वाटर बॉडी भी चेंज हो सकती है। मान लीजिए कोई पोल है वो सेम रहेगा हमारे पास। तो ऐसे लैंडस्केप एलिमेंट्स को हमें फाइंड आउट करना होता है जिनका जो मीन reflectance है वो टाइम के साथ चेंज ना हो, वो आइडेंटिफाई करने होते हैं हमारे पास। उसके बेसिस पे हमारे पास जो Radiometric correction है रेफरेंस इमेज के उसके साथ हमारे पास उसको करेक्टिफाई किया जाता है, ठीक है। तो these elements are also known as the pseudo invariant features. The average grey levels values of these reference sets are used to calculate a mathematical mapping relating the grey levels between the reference and the remaining images. तो उसके बेसिस पर जो टाइम इनवेरिएंट फीचर्स हैं, जिनको हम स्यूडो इनवेरिएंट फीचर्स भी कहते हैं हमारे पास, वो क्या है हमारे पास ग्रे लेवल उनका कुछ ना कुछ रहेगा। तो वो जो एवरेज ग्रे लेवल रहता है उसके बेसिस पे जो रेफरेंस इमेज रहती है उनका डेटा कलेक्ट किया जाता है, सेट आउट जो भी उसका रेफरेंस सेट रहता है उसको फिर हम मैथमेटिकल मैपिंग करके जो बाकी इमेजेस रहती हैं रिमेनिंग इमेजेस उनको हम रिलेट करते हैं उनके ग्रे लेवल्स को और फिर उसको करेक्टिफाई करते हैं हमारे पास, ठीक है। तो ये हमारे पास इमेज टू इमेज हो गया हमारे पास, ठीक है। इमेज बेस्ड हम कह सकते हैं, इमेज बेस्ड मेथड होता है हमारे पास Atmospheric Correction का। थर्ड जो है वो हमारे पास डायरेक्ट calibration है यूजिंग field-derived reflectance. ये सबसे सिंपल तरीका होता है हमारे पास। इसमें क्या करते हैं हमारे पास कि this method is based on the assumption that reflectance measured in one region for a particular feature is directly applicable to the same feature occurring in the other region. तो मान लीजिए आपके पास कोई भी वाटर बॉडी है और सेम बैंड है हमारे पास, तो यहाँ पे अगर वो ब्लैक शो कर रहा है इमेज के अंदर और आप दूसरे प्लेस पे जाते हो वो भी वाटर बॉडी और सेम बैंड के अंदर आपको वो भी ब्लैक कलर या सेम Digital Number की वैल्यू आपको रिप्रेजेंट करेंगे हमारे पास। सिंपल सा तरीका है। तो ये अगर ऐसा नहीं होता है तो आपको क्या डायरेक्टली उसको कन्वर्ट करना पड़ेगा हमारे पास और उसको करेक्टिफाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो डायरेक्ट calibration मतलब कि जो एक ऑब्जेक्ट को या फीचर को रिप्रेजेंट कर रहा है सेंसर, वो दूसरी जगह पे भी सेम फीचर को सेम वैल्यू से रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। तो हमारे पास क्या है कि the method required some field work to measure true ground reflectance of at least two regions target of area covered by the image. The ground measurements are made using a spectral radiometer, क्योंकि स्पेक्ट्रल रेडियोमीटर से हमारे पास जो रेडियंस और reflectance होता है उसका reflectance कर्व आपने पढ़ा होगा, स्पेक्ट्रल सिग्नेचर कर्व, वो हमारे पास स्पेक्ट्रल रेडियोमीटर से बनता है हमारे पास, ठीक है। spectral reflectance को वो मेजर करता है हमारे पास। तो आप जिस सीन को, जिस एरिया को आप सेंस कर रहे हो, इमेज ले रहे हो, तो आपको कोई भी दो region, at least two region को आपको ग्राउंड reflectance जो ट्रू, जैसे ग्राउंड ट्रूथिंग होता है हमारे पास, सेम टू सेम आपको वो चेक करना पड़ेगा हमारे पास, ठीक है। तो अभी हम देखेंगे डायग्राम के हेल्प से।
तो sometimes large areas on the ground are painted in black and white as seen in the figure six. तो जैसा कि हम देख सकते हैं इसमें ब्लैक और वाइट से हमारे पास उस ग्राउंड को पेंटेड कर दिया गया है। And recorded values over these areas are examined in the different bands and calibration values are computed based on the relation between expected and recorded values in the different bands. तो हमें पता है कि अगर वो हमारे पास विजिबल बैंड रहेगा तो ये ब्लैक कलर का शो होगा, मतलब कि जीरो के digital number जो है वो जीरो के क्लोज होगा। वाइट है हमारे पास तो जो भी एट बिट Image है तो 255 ब्राइटनेस वैल्यू रहेगी उसकी। तो हम डिफरेंट डिफरेंट बैंड्स में हमारे पास पता है कि कितना एक्सपेक्टेड वैल्यू होनी चाहिए, बट जब हम इस एरिया की Image गैदर करते हैं और अगर हमारे पास उसके बेसिस पे कंपैरिजन करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट बैंड में हमें एक्सपेक्टेड वैल्यू पता है, लेकिन सेंसर जो है वो रिकॉर्ड करेगा अपने calibration के बेसिस पे, तो उसने क्या रिकॉर्ड की है वैल्यू उसको फिर हम कंपेयर करते हैं हमारे पास रिकॉर्डेड वैल्यू और एक्सपेक्टेड वैल्यू, ठीक है। तो beside atmosphere topography of the earth surface also induces error which require correction. The effects of topography slope are. तो एटमॉस्फेयर के अलावा हमारे पास क्या है, टोपोग्राफी की वजह से भी एरर देखने के लिए मिलता है। तो उसका जो एरर रहता है वो क्या क्या हो सकता है कि इफेक्ट ऑफ टोपोग्राफिक स्लोप क्या है कि local variation in the view and illumination angles, क्योंकि हमारे पास टोपोग्राफी बहुत ज़्यादा वेरी करती है हमारे पास अर्थ सरफेस की, तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा Radiometric एरर देखने के लिए भी मिलता है। तो उसकी वजह से इफेक्ट जो है, एक तो local variation in the view, जो भी व्यू होगा उसके वेरिएशन और इल्यूमिनेशन एंगल जो है उसकी वजह से चेंज देखने के लिए मिलता है। दूसरा हमारे पास क्या इफेक्ट हो सकता है कि identical surface objects might be represented by totally different intensity value. तो जो एक्चुअल में spectral radiance की वजह से जो digital number आना चाहिए सैटेलाइट Image में, वो टोटली डिफरेंट हमारे पास रिप्रेजेंट करता है। तो the goal of topographic correction is to remove all topographically caused variance so that variation जो भी रहेगा हमारे पास टोपोग्राफी की वजह से उसको हम करेक्ट करेंगे तो वो क्या है टोपोग्राफिक करेक्शन होगा, so that area with the same reflectance have same radiance और reflectance. तो जो भी हमारे पास सेंसर है एग्जैक्ट वैल्यू को, अ, रिप्रेजेंट करे हमारे पास Image के अंदर जिस, अ, टोपोग्राफिक करेक्शन अप्लाई करने के बाद। Ideal slope aspect correction removes all topographically induced illumination variation so that two objects having the same reflectance property show the same gray levels despite their different orientation to the sun's position. तो जो व्यू एंगल है हमारे पास उसकी वजह से जो टोपोग्राफिक एरर आता है हमारे पास, उसके लिए हमारे पास आइडियल जो स्लोप एस्पेक्ट करेक्शन रहता है कि स्लोप और जो एस्पेक्ट रहता है उसका जो करेक्शन रहता है वो अप्लाई करना है हमारे पास, जिससे कि इल्यूमिनेशन जो वेरिएशन होता है वो तो एटलीस्ट रिमूव आउट हो जाता है हमारे पास। तो जो दो ऑब्जेक्ट्स होते हैं जिनकी सेम reflectance प्रॉपर्टीज रहती हैं वो हमारे पास सेम ग्रे लेवल को रिप्रेजेंट करते हैं at the different orientation of the sun position. जो इल्यूमिनेशन एंगल रहता है उस डिफरेंट पोजीशन में भी हमारे पास सेम ग्रे लेवल को रिप्रेजेंट करता है हमारे पास, ठीक है। तो करेक्शन अप्लाई हो गया वो topographically. This required digital elevation data, इसके लिए हमारे पास क्या डेटा जरूरत है, D M, digital elevation model, या फिर आप कह लीजिए डिजिटल एलिवेशन डेटा की रिक्वायरमेंट रहती है of the area covered by the entire image so as well as satellite heading along with the sun's elevation and azimuth details. तो दो जो टोपोग्राफिक एरर कॉज कर रहे थे, जो इफेक्ट देखने के लिए मिल रहा था, एक तो व्यू एंगल में और एक इल्यूमिनेशन एंगल में। इल्यूमिनेशन हमारे पास सन से रिलेटेड है, ठीक है। तो इससे क्या टोटली जो भी, अ, इंटेंसिटी वैल्यू है वो डिफरेंट शो होती है हमारे पास, उसको करेक्टिफाई करने के लिए आपको एलिवेशन डेटा की रिक्वायरमेंट होगी हमारे पास। तो जो भी हमारे पास, अ, एरिया सैटेलाइट इमेज के अंदर कवर हो रहा है उसका डिजिटल एलिवेशन डेटा हमें चाहिए, जिससे कि सैटेलाइट, सैटेलाइट, अ, जो हेडिंग है हमारे पास, जो कि सन के साथ जो एलिवेशन रहेगा उसका एजिमुथ डिटेल रहेगा, वो भी रिक्वायरमेंट होती है हमारे पास, तब जाके टोपोग्राफिकली करेक्शन अप्लाई होता है हमारे पास। और एक आइडियल स्लोप एस्पेक्ट करेक्शन होता है जो कि रिमूव करता है टोपोग्राफिकली एरर को हमारे पास, ठीक है। तो बेसिकली दो ही है, एक तो व्यू एंगल है हमारे पास और दूसरा इल्यूमिनेशन एंगल है जो कि सन से रिलेटेड है हमारे पास, ठीक है। तो उसकी इन्फॉर्मेशन भी हमें पता होनी चाहिए, तब जाके हम टोपोग्राफिकली करेक्शन अप्लाई करते हैं हमारे पास, ठीक है। तो ये सब हमारे पास नॉन सिस्टमेटिक, अ, Radiometric एरर और उसके करेक्शन के बारे में था। तीन स्टेप्स देखे हमने, और थर्ड स्टेप जो था वो Atmospheric Corrections था, उसके हमने तीन मेथड देखे हमने, ठीक है। तो ये हमारे पास Radiometric correction के बारे में था। नेक्स्ट लेक्चर में हम Geometric corrections के बारे में देखेंगे। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ, अ, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हो। हमारे साथ टेलीग्राम और व्हाट्सएप चैनल पर जुड़िए और अपनी, अ, gate geomatics की तैयारी harugeomatics।